मुंबई हिंदुस्तान का दिल और हिंदुस्तान के इस दिल ने आज तक कई बार से हैं इसकी शुरुवात हुई थी 1993 सीरियल बॉम ब्लास्ट से फिर 2002 बस ब्लास्ट, 2006 ट्रेन ब्लास्ट और 2008 ताज 26 ग्यारख मगर मुंबई पर उनका सबसे बड़ा वार अब भी होना बकी था और इस वार को रोकने की जिम्मेदारी थी मुंबई आंटी टेररिस्म स्कॉर्ट के एक ही उताकी मुंबई पुलिस पासपोर्ट पे रिलिजन देखर गोली नहीं चलाती क्रिमिनल रिकॉर्ड देखकर ठोक दियो हमारी इंटेलिजन्स के हसाब से तुम्हारी तरह 40 लोग और हैं जो लशकर के स्लीपर सेल बन कर हिंदुस्तान में सालों से रह रहे हैं अभी उनका वक्त आया नहीं जब बक्त आएगा तुम्हें उन्हें ढूनने की जरूरत नहीं पड़ेगी तुझे ढून लिया तेरे बाकी साथियों को भी ढून लेंगे 93 में एक टन आर्डी एक्स आया था जिसमें से सिफ 400 किलो इस्तमाल हुआ और पूरा मुंबई हिल गया 600 किलो आज भी कहीं दफन है हिंदुस्तान ने मेरी किसमत बदली अब मैं हिंदुस्तान की किसमत बलड़ दूगा मेरे पच्चे पीवी अबू को सिंदा चला दिया उन लोगोंने हमानता हूं कि तुमारे साथ जो कुछ भी हुआ वो गलत था लेकिन तुमने भी तो सैकड़ो मासुमों की जाने ले ली उसका क्या दुख जाए शेहन में और भी पुली साफिसेज अपना काम कर रहे हैं लेकिन कोई भी ड्यूटी के लिए अपनी बच्चे की जान खत्रे में नहीं डालता इंटलिजन्स प्यूरो की थेयरी शायद सही है लशकर का अगला टारगेट मुंबयो का सूरिया वो लोग कब आएंगे यह में नहीं जानता पर वो आएंगे ज़रूर इस बार आएंगे ना तो देख लेंगे सालो को क्या करें सर शिवकर चलें यह काम एक ही कमी ना कर सकता है इधर अल्लग लेवल का धनली चल रहा है सर यह लोग साथ गाड़ी में बॉम फिटकी हैं जिस कोली से तू मरेगा उसके ओपर आइसा बड़े में लिखाओंगा मेड इन इंडिया अक्खा पबली को मालू है कौन आने वाला है तेरे को नहीं मालू गाड़ी ऐसा हमेशा घुमा की क्यों आता है और तू हर बार हेलिकॉप्टर पर क्यों लटकता है किसका जादा बड़ा है इंट्री कोई फरकने पड़ता है चलो अभी आप जानते हैं कोन है नाइम खान तीस साल इमानदारी से पुलिस के डूटी किया है इन्होंने और अब इनका बेटा अबास हमारे अंटी टेरिरिस्म स्कॉड का इक होनार आफिसर है ये है हिंदुस्तान के मुसल्मान आया पोलिस् झाल झाल